जय श्री स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम जो कि Zero Divisor के बेस पर ये जो कि थ्योरम है। ये थ्योरम आपको एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो देखिए ये जो थ्योरम है इसका वेरियस टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट हो सकता है, बट आपको पैनिक नहीं होना है। इसका जो कि प्रूफ सेम आएगा जो कि मैं बताऊंगा अभी। सो देखिए इसका स्टेटमेंट क्या-क्या हो सकता है मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो थ्योरम ऐसा भी आपको पूछा जा सकता है कि Zero Divisor In Zn are those elements which are not relatively prime to n। वो बोला जाता है कि Zn का जो Zero Divisor है आर दोज element, वही element होंगे जो, जो कि n के साथ रिलेटिवली प्राइम नहीं होंगे। रिलेटिवली प्राइम आपको पता है कि मान लो n आपका एक नंबर है एंड अनदर नंबर m है, एंड n एंड m को बोला जाएगा रिलेटिवली प्राइम। कब बोला जाएगा? अगर उन दोनों का जीसीडी 1 आ जाए। सो, अगर 1 को छोड़कर अदर उसका जीसीडी आ जाए, उन दोनों का जीसीडी 1 नहीं होगा, 1 से ऊपर आएगा, 2 3 ऐसे ही आएगा, देन उनको बोला जाएगा नॉट रिलेटिवली प्राइम। सो ये है एक स्टेटमेंट। नेक्स्ट देखिए अनदर स्टेटमेंट क्या हो सकता है। In the ring Zn, Zn ring में the divisor of 0 are strictly those non-zero elements that are not relatively prime to n। वही सेम है बट थोड़ा इसका स्टेटमेंट का स्टेटमेंट को बढ़ा दिया है। नेक्स्ट देखिए इफ n is prime, अगर n आपका प्राइम है then Zn has no zero divisor। ये अनदर एक स्टेटमेंट है कि Zn has no zero divisor if n is prime। अगर n आपका प्राइम हो जाए देन ये इसका जो कि Zn का Zero Divisor एग्जिस्ट नहीं करेगा। सो ये था आपका डिफरेंट स्टेटमेंट्स एंड इसका अभी हम प्रूफ देखेंगे, प्रूफ क्या हो सकता है इसका। सो देखिए फर्स्ट हम इसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम क्या करेंगे, ये जो लास्ट वाला स्टेटमेंट है इसी को प्रूफ करेंगे, लास्ट वाला नहीं फर्स्ट वाला जो स्टेटमेंट है इसी को प्रूफ करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, फर्स्ट इसमें हम Zero Divisor लेंगे, उसको प्रूफ करेंगे ये नॉट रिलेटिवली प्राइम है। अगेन उसके बाद हम नॉट रिलेटिवली प्राइम लेंगे, Zero Divisor प्रूव करेंगे। फर्स्ट हम क्या करेंगे, देखिए इसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं। We know that Zn equal to 0 1 2 3, ये आपको पता है Zn जो है integer of n modulo n, integer n modulo n, integer modulo n is a ring। ये आपका एक ऑलरेडी एक रिंग है। अगेन आपको क्या करना है, उसी Zn में एक नंबर आपको सपोज करना है जो कि m belong to Zn है, such that m is not relatively prime to n। ये जो m है ये n के साथ रिलेटिवली प्राइम नहीं है, मतलब उसका जीसीडी जो है वो 1 से ज़्यादा है।
वन होगा तो वो रिलेटिवली प्राइम हो जाएगा, सो वन से आप ज़्यादा ले सकते हो। सो, मैंने लिख दिया है that is GCD of M N equal to D. मैंने सपोज किया है कि ये कोई भी वैल्यू डी हो सकता है जो कि वन से ग्रेटर है। नेक्स्ट देखिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट कंसिडर करेंगे एम बाई डी। मैंने फर्स्ट क्या लिया है इसमें, मैंने इसको Zero divisor लिया है, सॉरी not relatively prime मैंने लिया है, प्रूव करेंगे इसको ये Zero divisor एग्जिस्ट करता है। मैंने इसमें फर्स्ट आपको बताया कि आपको first non relative not relatively prime लेना है एंड आपको उसको प्रूव करना है Zero divisor. अगेन उसका कन्वर्स पार्ट लेना है, आपको क्या करना है, Zero divisor लेना है एंड उसको प्रूव करना है not relatively prime. सो देखिए फर्स्ट आपको कंसिडर करना है m by d into n equal to zero, जिसमें आप इसको भी इस टाइप से लिख सकते हो m into n by d equal to zero, d आपका क्या है इसका जीसीडी। अगेन इसमें आपको पता है कि ये m जो है वो not equal to zero है, ये एक नॉन Zero element है। So n by d belong to Z N, अगर m into n by d equal to zero है then m into n by d, इसमें देखिए m आपका Zn में बिलोंग करता है। अगेन ये जो आपने जीसीडी फाइंड किया, GCD of m n equal to d आपने फाइंड किया, ये जो d है ये m को डिवाइड करता है एंड n को भी डिवाइड करेगा, कंप्लीटली डिवाइड करेगा ये। सो ये डिविजिबल भी होगा। सो इसलिए अगर n से हम d को डिवाइड करेंगे सो ये एक जो कि नेचुरल नंबर दे सकता है। सो ये जो नेचुरल नंबर किसमें एग्जिस्ट कर जाएगा, Zn में। सो ये हो सकता है ये n बाई डी ये बिलोंग करेगा Zn में। अगेन n बाई डी भी आपका not equal to zero है, m बाई m आपका not equal to zero है, n बाई डी आपका not equal to zero है, but m into n by d ये आपका Zero है। सो ये आपका जो, जो कि Zero divisor है। Hence m not equal to zero, n by d not equal to zero, but m into n by d equal to zero. So m is the zero divisor of Zn. So हमने प्रूव कर दिया कि इसमें Zero divisor एग्जिस्ट करता है। सो देखिए हमने फर्स्ट लिया कि ये इसमें नॉट, हमने जो फर्स्ट लिया था कि not relatively prime to n जो आपका element था हमने लिया एंड उसको प्रूव किया कि ये Zero divisor इसमें एग्जिस्ट करता है। सो, इसका कन्वर्स पार्ट भी हम प्रूव करेंगे। कन्वर्सली देखिए if m is a zero divisor, हमने फर्स्ट लिया कि ये m इसका कन्वर्स पार्ट है, हमने नॉन रिलेटिवली प्राइम लिया था, हमने Zero divisor दिखाया, अब हम Zero divisor लेंगे, not relatively prime दिखाएंगे। So m is a zero divisor of Zn, then we have to show that m is not a relatively prime to n. So first हम क्या लेंगे, ये Zero divisor लेंगे। सो Zero divisor अगर लेंगे, so let m be a zero divisor, मान लो m आपका एक Zero divisor है जिसमें m आपका not equal to zero है। सो अगेन हम क्या करेंगे, s belong to Zn लेंगे, एक, एक नॉन Zero element जो कि बिलोंग करता है Zn में, s not equal to zero है जो कि नॉन Zero है।
अगेन उन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जो कि ज़ीरो आ जाए। सो ये आपका Zero divisor हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अगर अगेन हम सपोज करेंगे कि m आपका रिलेटिवली प्राइम है, इसको हम क्यों सपोज कर रहे हैं, क्योंकि इसका अगर हम ये जो m को अगर हम रिलेटिवली प्राइम लेंगे देन आपका नेक्स्ट स्टेप में आपका कंट्राडिक्शन आ जाएगा जो कि इसको प्रूव कर देगा। सो देखिए फर्स्ट हम m को लेते हैं कि m आपका रिलेटिवली प्राइम है। सो ये, ये केस वाल, ये जो केस है इसको चेक करते हैं। अगर आपका m रिलेटिवली प्राइम है देन m एंड n का जो कि जीसीडी है वो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। Again by Euclidean lemma n divides ms, so n divide करेगा ms को, अगेन n ऑलरेडी डिवाइड करेगा s को। आज m not equal to zero, m आपका नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, then m dot s equal to zero, m dot s भी ज़ीरो है, m आपका ज़ीरो नहीं है but m dot s equal to zero है। सो s, s आपको, s आपका ज़ीरो होना चाहिए। अगर आपका m ज़ीरो नहीं है देन s ही, s एक ही, एक ही एलिमेंट है जो कि ज़ीरो होने पर m s, m dot s को ज़ीरो करेगा, सो s आपका ज़ीरो हो जाए, जो कि आपका कंट्राडिक्शन हो जाएगा, क्योंकि आपने फर्स्ट चूज किया, सपोज किया था s आपका ज़ीरो नहीं है बट इसमें आ गया है s आपका ज़ीरो। सो ये आपका एक कंट्राडिक्शन आ जाएगा। सो आपका जो अजम्पशन था वो रॉन्ग हो जाएगा। जो आपका अजम्पशन क्या था, ये आपका रिलेटिवली प्राइम है, सो ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, but s not equal to zero, so our assumption is incorrect, that is m is not relatively prime with n। So हमने प्रूव कर दिया कि ये नॉट रिलेटिवली प्राइम है, हमने लिया कि ये Zero divisor इसमें एग्जिस्ट करता है, अगेन हमने प्रूव कर दिया कि इस, ये not relatively prime with n हो जाएगा। सो ये था आपका कंप्लीट प्रूफ, ये जो इंपॉर्टेंट थ्योरम का, सो मैंने इसको कंप्लीटली समझा दिया है। सो अगर इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम है देन मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको इसका जो रिप्लाई है जल्दी दे दूंगा। So thank you students, please like and subscribe my channel. Thank you.